हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे। जैसे कि हमने अपने पिछले क्लास में एंटीकोगुलेंट और उनके वायल के बारे में जाना था, और आज हम पढ़ने वाले हैं कलेक्शन ऑफ ब्लड के बारे में। अगर आप अपने लैब में कोई भी टेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं तो उसके लिए आपको किसी न किसी प्रकार के स्पेसिमेन की आवश्यकता होती है, जिसमें आपका एक ब्लड हो सकता है। तो आज हम जानेंगे कि हम लोग ब्लड का कलेक्शन कैसे करते हैं। तो ब्लड के कलेक्शन में सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि phlebotomy क्या होता है। तो जा surgical opening or puncture of a vein in order to withdraw blood to introduce a fluid और when letting blood, यानी कि phlebotomy एक प्रकार का सर्जिकल ओपनिंग होता है या फिर पंचर होता है वेन का, जिसमें हम क्या करते हैं, ब्लड को निकालते हैं यानी कि विड्रा करते हैं, या फिर क्या करते हैं इंट्रोड्यूस ये फ्लूइड यानी कि कोई फ्लूइड उसके अंदर डालते हैं, या फिर हम क्या करते हैं ब्लड को ही अंदर डालते हैं, यानी कि किसी को ब्लड की आवश्यकता होती है किसी पेशेंट को, तो उस प्रक्रिया को भी हम phlebotomy कहते हैं। अगर किसी पेशेंट को ब्लड ट्रांसफ्यूज़ हो रहा है और अगर हम ब्लड निकाल रहे हैं किसी टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए, तो भी इस प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे, phlebotomy कहते हैं। और फिर अगर हम किसी चीज़ का फ्लूइड इंट्रोड्यूस कर रहे हैं उस वेन के द्वारा, तो क्या कहेगा, ये भी हमें phlebotomy के अंतर्गत पढ़ना होगा। ठीक है, अब क्या होता है कि phlebotomist क्या होता है। तो phlebotomist is the health care worker who perform phlebotomy in health care setting. ठीक है, यानी कि phlebotomy को परफॉर्म करने वाला क्या कहलाता है, phlebotomist कहलाता है, जो कि वो एक हेल्थ केयर वर्कर होता है। क्या होता है, एक हेल्थ केयर वर्कर होता है। अब हम बात करते हैं कि why blood collection in important, यानी कि ब्लड की कलेक्शन करने की क्या आवश्यकता है। तो आप लोग जानते हैं कि अगर किसी भी टेस्ट को परफॉर्म करना है जो कि ब्लड के द्वारा होगा, तो उसके लिए जाहिर सी बात है हमें एक ब्लड की आवश्यकता होगी। तो blood analysis is the one of the most important diagnostic tools available to the clinical within health care, यानी कि जो ब्लड होता है वो एक इम्पॉर्टेंट डायग्नोस्टिक टूल होता है जो कि हमें क्लिनिकल क्लिनिकल पैथोलॉजी या फिर कोई भी हेल्थ केयर सेंटर पे इसकी आवश्यकता, यानी कि यहाँ पे ये हो सकता है। ठीक है, अब क्या होता है कि अगर blood collection आपको करना है तो लेबोरेटरी रिक्वेस्टिंग फॉर्म को फिल करना होता है। इसमें क्या होता है कि हम लोग एक फॉर्म होता है उस पर पेशेंट का नेम, एज और सारे उसके हिस्ट्री लेते हैं, यानी कि मेडिकल हिस्ट्री को लेते हैं, और साथ साथ में हम लोग ये भी देखते हैं कि ये जो पेशेंट है वो किसी डिजीज़ से पीड़ित तो नहीं, जैसे कि एच सी वी हो गया, हेपेटाइटिस हो गया, या फिर एच I we जैसे बीमारी से पीड़ित तो नहीं। अगर ये पीड़ित है तो उस फॉर्म में हम क्या करते हैं, इसको मेंशन करते हैं। ठीक, अब क्या आता है हमारा अगला पॉइंट कि रेजेंट एंड इक्विपमेंट्स, यानी कि blood collection करते समय हम लोग को किस प्रकार के रेजेंट और किस प्रकार के इक्विपमेंट यानी कि उपकरण की आवश्यकता हो सकती है। तो हम देखते हैं रेजेंट के बारे में कि तो रेजेंट कौन का कौन कौन सा हो सकता है। तो आपका फाइव परसेंट क्या होता है, ये आप अल्कोहल ले सकते हैं या फिर सेवलॉन ले सकते हैं सोल्यूशन, और फिर क्या होता है टिंचर्स आयोडीन ले सकते हैं आप, और फिर सत्तर परसेंट अल्कोहल, ठीक है। इसकी आपको रेजेंट के रूप में आवश्यकता होती है। और उपकरण की बात करें यानी इक्विपमेंट की बात करें तो आपको पता होगा सिरिंज, निडल, वैक्यूटेनर्स यानी कि जो ट्यूब हम लोगों ने पढ़ा है, ग्लव्स की आवश्यकता होगी, मास्क की आवश्यकता होगी और टॉनिक की आवश्यकता होगी। और एक होता है निडल डिस्ट्रॉयर, यानी कि कलेक्शन के बाद हम लोग का जो वो इन्फेक्टेड निडल होता है उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए एक निडल डिस्ट्रॉयर आएगा, ठीक है। ये क्या करेगा, ये पूरे पूरे इन्फेक्टेड निडल को क्या करेगा, डिस्ट्रॉय कर देगा, यानी कि उसको इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक करंट के द्वारा उसको क्या कर देता है, डिस्ट्रॉय कर देता है। अब हम लोग देखते हैं कि ब्लड में भी विड्रा बाय थ्री method, यानी कि हम लोग ब्लड का कलेक्शन तीन विधि द्वारा या फिर तीन स्थान से कर सकते हैं। पहला आपका क्या होगा, venous blood collection, दूसरा आपका क्या होगा, capillary blood collection, और तीसरा क्या होगा आपका arterial blood collection. Venous blood collection में आप क्या होगा, ब्लड फ्रॉम एंटीक्यूबाइटल वेन, कहाँ से, एंटीक्यूबाइटल वेन से आप लोग कलेक्ट कर सकते हैं। दूसरा आपका क्या है, capillary vein, capillary blood collection, इसमें क्या करेंगे आप लोग, फिंगर से या फिर हील प्रिक के द्वारा क्या कर सकते हैं, ब्लड को कलेक्ट कर सकते हैं। फिर है तीसरा हमारा arterial blood collection, इसमें क्या होगा, हम लोग ब्लड को कहाँ से प्राप्त करेंगे, ब्लड को हम आर्टरी से ब्लड कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। देखिए हमारे पास जो वेसल्स होते हैं वो तीन होते हैं, वेनस, कैपिलरी और आर्टरी, यहीं से हम लोग ब्लड को कलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर venous blood collection की बात करें तो यहाँ पे हम आपको दिखाना चाहते हैं कि ये मेरा हैंड है, तो यहाँ पे जो होते हैं इस एरिया से अधिकतर ब्लड को क्या किया जाता है, कलेक्ट किया जाता है। यहाँ पे तीन प्रकार के वेन पाए जाते हैं, एंटीक्यूबाइटल, बेसिलिक और सिफेलिक। अब फ्रेंड्स हम लोग देखते हैं कि जो venous blood होता है उसके कलेक्शन का method क्या है, ठीक है। हमने बताया कि venous blood आपके यहाँ पे जो होते हैं एंटीक्यूबाइटल एरिया होते हैं, वहाँ से हम लोग या फिर सेफेलिक वेन, बेसिलिक वेन, ठीक है, और मीडियल एंटीक्यूबाइटल वेन से हम लोग क्या करते हैं, ब्लड को कलेक्ट कर सकते हैं, जो कि अभी हमने आपको साइट दिखा दिया, ठीक है। अब यहाँ पे method लिखी हुई है, इसको एक एक बार को हम लोग पढ़ते हैं और समझते चलते हैं, ठीक है। Clean the antecubital area of the arm using the alcohol swabs, यानी कि जिस एंटीक्यूबाइटल एरिया से आपको ब्लड को कलेक्ट करना है उसको क्या करना है, आपको अल्कोहल स्वैब के द्वारा क्या करना है, क्लीन करना है। लेकिन फ्रेंड्स आपका क्लीनिंग इस तरह होना चाहिए कि क्लॉक वाइज होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे आप, यहाँ पे साइट है, यहाँ पे आपको कलेक्ट करना है तो आप कॉटन लेंगे और कॉटन को इस तरह से यहाँ पे एल्कोहल से युक्त कॉटन रहेगा, इसको आप ऐसे करेंगे और फिर यहाँ से ऐसे ला के छोड़ देंगे। इस चीज़ सारे जगह पे क्या करेगा, ये क्लीन करेगा। लेकिन आप क्या करेंगे, एक ही बार एक क्लॉक वाइज ऐसे करेंगे और एक यहाँ से आके हटा देंगे, ठीक है। फिर वहाँ पे आप स्वैब को नहीं रखेंगे, ठीक है, यानी कि फिर क्लीन करने की कोशिश नहीं करेंगे, केवल एक ही बार करेंगे, वहाँ पे वो क्लीन हो जाएगा। अगर बार बार करेंगे तो यहाँ पे जो माइक्रोब्स होंगे वो क्या होंगे, इकट्ठा हो जाएंगे, आपके वो क्लीन नहीं होंगे, ठीक है। तो अब सेकेंड स्टेप देखते हैं। पहला स्टेप क्या देखिए आप, clean the antecubital area of the arm using alcohol swab, यानी कि अल्कोहल स्वैब के, के द्वारा हम लोग जो एंटीक्यूबिटल एरिया है उसको हम क्या करते हैं, क्लीन करते हैं। Apply the tourniquet at the upper arm and close the fist, यानी कि टर्निक्यूट एक प्रकार का उपकरण होता है, हमने आपको इक्विपमेंट में लिखा दिया था, उसको क्या करते हैं आर्म के ऊपर, ठीक है। जैसे यहाँ पे आर्म है तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे हम क्या करते हैं एंटीक्यूबिटल सॉरी एंटीक्यूबिटल एरिया है हमारा ये है, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग टर्निक्यूट को अप्लाई करेंगे, ठीक है। और क्या करेंगे हम लोग क्लोज द फिस्ट, यानी कि मुट्ठी को हम लोग बंद कर लेंगे, और मुट्ठी को बंद करने समय जो हमारा ये अंगूठा होता है इसको अंदर करेंगे और ये जो हमारे फिंगर्स होते हैं ये उसके ऊपर रहेंगे, ठीक है। टर्निक्यूट अप्लाई करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, अपने फिस्ट यानी मुट्ठी को बंद कर लेंगे। हम आपको टर्निक्यूट दिखा देते हैं कि टर्निक्यूट क्या होता है। तो टर्निक्यूट एक प्रकार का ये उपकरण है जो कि हम अपने जहाँ पे कलेक्शन करना होता है यहाँ पे क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं, जिससे हमारा क्या होता है कि ब्लड का जो सप्लाई होता है वो क्या होता है, थोड़ा सा रुक जाता है और हम अच्छे से ब्लड को कलेक्ट कर सकते हैं। अब फिर हम तीसरे पॉइंट को देखते हैं, इंसर्ट द निडल, यानी कि निडल को हम क्या करते हैं, इंसर्ट करते हैं of the syringe into the vein, यानी कि सिरिंज का जो निडल है उसको हम क्या करते हैं, वेन में इंसर्ट करते हैं। Presence of the needle into the vein in the indicate by the appearance of blood in the hub of the needles, यानी कि ये कह रहा है कि जब हम लोग निडल को, सिरिंज के निडल को हम लोग क्या करेंगे, वेन में इंट्रोड्यूस कर देंगे, ठीक है, तो हम कैसे जान पाएंगे कि हमारा ये निडल वेन में ही गया है। तो इसके लिए क्या होगा कि blood in the hub of the needle, यानी कि जो ब्लड होगा वो क्या हो जाएगा आपका निडल के हब में दिखाई देने लगेगा। जैसे हम एक आपको यहाँ पे देख लीजिए, ये आपको सिरिंज लेते हैं और दिखाते हैं आपको कि सॉरी यहाँ पे निकल गया, ये आपका क्या है, निडल है, ठीक है। हम इसको निकाल लेते हैं, देखिए आपका निडल है और निडल में हम लोग यहाँ से तो उसको निकाल देते हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये हब है, ठीक है, इसका ये वाला पॉइंट आपको हब दिख रहा होगा, ठीक। तो इस हब में जब हम इसको वेन में डालेंगे तो क्या होगा, अगर ये सही से वेन में गया होगा तो क्या गया, यहाँ पे एक हमें ब्लड की पॉइंट दिख जाएगी, ठीक है। तो इससे हमें पता चल जाएगा कि हमारा ये क्या है, जो निडल है वो किस में गया है, वेन में सही तरीके से इंट्रोड्यूस हुआ है, ठीक है।
अब नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा है कि slowly apply suction on the syringe and release the tourniquet, यानी कहता है कि स्लोली सेक्शन, यानी कि जो यहाँ पे आप देखिए ये निडल है हमारा, इसकी सिरिंज को जो सेक्शन है उसको हम थोड़ा अप्लाई करेंगे धीरे धीरे, और साथ साथ में हम एक दूसरे हाथ से अपने क्या करेंगे, syringe and release the tourniquet, यानी कि जो टर्निक्यूट हम अपने आर्म पे पहने हुए थे या बांधे हुए थे उसको क्या कर देंगे, रिलीज कर देंगे, निकाल देंगे। ओपन द फिस्ट और ओपन यानी कि मुट्ठी को हम क्या कर देंगे, ओपन कर देंगे। Blood comes into the syringe, जैसे कि ब्लड सिरिंज में आने लगेगा हम लोग क्या करेंगे, टर्निक्यूट को ओपन करेंगे और साथ साथ में जो फिस्ट यानी मुट्ठी उसको ओपन कर देंगे। At the at the required amount of blood collect in the syringe, और जिस तरह से हमें ब्लड की आवश्यकता होगी उसको क्या करेंगे, हम सिरिंज में कलेक्ट करेंगे, ठीक है। Withdraw the syringe with the needle from the vein keeping the spirit swab at the skin puncture, यानी कि हम क्या करेंगे, फिर जब हमारा रिक्वायर्ड हो जाएगा पूरा मतलब कि ब्लड का कलेक्शन का, तो फिर सिरिंज को हम लोग निकाल देंगे, विड्रा कर देंगे और वहाँ पे क्या करेंगे हम लोग स्प्रिट स्वैब को वहाँ पे जहाँ पे पंचर किए हुए हैं जिस साइड को, स्किन साइड को, उसको क्या करेंगे वहाँ पे अप्लाई कर देंगे, ठीक है। आप क्या करेंगे, ये जो हमारा सिरिंज का बडल ब्लड है उसको हम क्या करेंगे, किसी भी जो हम एंटीकोगुलेंट या फिर प्लेन ऑयल को बताएं उसमें हम क्या करेंगे, पोर करेंगे, या फिर हम लोग क्या करेंगे, मेक थ्री पेरीफेरल स्मीयर, हम इसके बारे में नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा सा precaution देख लेते हैं कि अगर blood collection कर रहे हैं तो कौन-कौन से precaution होने ज़रूरी हैं। तो क्या लिखा है, consider all patient to potentially infection, यानी कि आप ध्यान रखिएगा कि कोई ना कोई पेशेंट थोड़ा ना थोड़ा क्या होगा, इन्फेक्टेड होता है, इसलिए इस बात का आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक। वियर कोट आर एप्रन, यानी कि आप कलेक्शन करते समय कोट या फिर एप्रन को पहने रहेंगे। वियर मास्क, आपको मास्क पहनना जरूरी है और आई प्रोटेक्शन को लगाना भी जरूरी है। All sharps must be dispose into the puncture proof biohazard container, यानी कि जो बायो हजार्ड कंटेनर होता है हमारे लैब में, उसमें हम क्या करेंगे, जो इन्फेक्टेड शार्प वस्तुएं रहेंगी उसको हम क्या करेंगे, बायो हजार्ड कंटेनर में डाल देंगे। Wash the hand when के चेंजिंग ग्लव्स, यानी कि ग्लव्स को चेंज करते समय आप क्या करेंगे, हैंड को वॉश करेंगे। यूज स्टेरिलाइज सिरिंज, और आप स्टेरिलाइज सिरिंज का यानी कि स्वच्छ सिरिंज का यूज करेंगे, यानी कि उसमें आपको कोई भी माइक्रोब्स नहीं प्रेजेंट होने चाहिए, ठीक। अब हम लोग पढ़ते हैं कि method of capillary blood collection क्या होता है। हम लोगों ने बेलस blood collection को पढ़ लिया, अब हम लोग देखते हैं कि method of capillary blood collection क्या होता है। Capillary blood collection हम लोग दो जगह से कर सकते हैं, एक फिंगर एरिया से यानी कि रिंग फिंगर से, और दूसरा हम कहाँ से कर सकते हैं, एक हील से, यानी कि यहाँ पे जो एड़ी होती है वहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं, जो यानी कि पैर का जो सबसे लास्ट पोर्शन होता है वहाँ से हम लोग ब्लड को कलेक्ट कर सकते हैं। देखते हैं इसके method क्या होते हैं। Wipe the tip of the ring finger, यानी कि हम लोग रिंग फिंगर जो होती है हमारी, ये रिंग फिंगर है, ठीक है, ये हमारी रिंग फिंगर है, ये देखिए आप पांचों उंगली हमारी है, यहाँ पे पांचों फिंगर से, इसमें से ये वाली जो फिंगर होती है ये क्या होती है, रिंग फिंगर होती है, ठीक है। तो wipe the tip of the tip, tip मतलब यहाँ पे, ठीक, wipe the tip of the ring finger using alcohol swab and let the area dry up. यानी कि हम लोग क्या करते हैं, रिंग फिंगर को क्या करेंगे, साफ करेंगे और इसको क्या करेंगे, स्वैब से हम लोग इसको साफ करेंगे और फिर क्या करेंगे, ड्राई होने के लिए इस एरिया को छोड़ देंगे। गिव ये प्रिक, ठीक है, गिव ये प्रिक यानी कि एक प्रिक देते हैं। ए स्टेराइल डिस्पोजल लैंसेट, एक लैंसेट के द्वारा, एक लैंसेट होता है जो कि हम लोग क्या करते हैं, प्रिक के रूप में यूज करते हैं, या फिर नीडल के द्वारा क्या करेंगे, एक प्रिक देंगे the lateral side of the tip. Lateral side मतलब कि इस साइड पे, ठीक है, इस साइड पे हम लोग क्या देंगे, एक प्रिक देंगे ऑफ द फिंगर, फिंगर के लेटरल साइड में हम एक प्रिक देंगे और gently squeeze the finger so that free flow of blood start. यानी कि स्क्वेज मतलब क्या होता है, हम थोड़ा सा दबाव डालेंगे, ठीक है, फिंगर पे हम लोग इस तरह से थोड़ा सा दबाव डालेंगे जिससे हमारा जो ब्लड होगा वो क्या होगा, तेज़ी से बाहर निकलेगा। अब क्या करेंगे, discard the first two drop, यानी कि ब्लड जब निकलने लगेगा तो हम उसको दो ड्रॉप ड्रॉप ब्लड को क्या कर देंगे, डिस्कार्ड कर देंगे, ठीक है, क्योंकि ये कंटामिनेटेड होते हैं। अब फिर क्या है, free flow free flowing blood may be collected in haemoglobinometer, ठीक है, पिपेट एच बी, ठीक है, एच बी पिपेट, सॉरी यहाँ पे एच बी होगा। यानी कि अब इस जो अगला ड्रॉप आ रहा है ब्लड का, दो ड्रॉप के अलावा जो ब्लड आपके आ रहे हैं, इनको आप लोग हीमोग्लो हीमोग्लोबिनोमीटर में, हीमोग्लोबिन पीपेट में zero point zero two M L इसको ले लेंगे एच बी के लिए। यानी कि अगर आपको हीमोग्लोबिन टेस्ट परफॉर्म करना है तो आप लोग क्या करेंगे, हीमोग्लोबिनोमीटर में पीपेट में आप zero point zero two M L blood collect कर लेंगे। और अगर आपको टी एल सी प्लेटलेट्स या फिर आर बी सी काउंट्स करने हैं तो आपको दूसरे प्रकार के जो वाइट पिपेट होते हैं या फिर डब्ल्यू बी सी पिपेट होते हैं उसमें आपको ले लेंगे, ठीक है, और इसके आप द्वारा टेस्ट को परफॉर्म कर पाएंगे। या फिर अगर आपको स्मेयर बनाना है यानी कि पी एस बनाना है, पेरीफेरल स्मेयर बनाना है, तो आप क्या करेंगे, एक स्लाइड पे वन ड्रॉप ब्लड को कलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब heel prick method, heel prick method आपको बता दिए कि ये बच्चों में अधिकतर किया जाता है, ठीक है। हील का जो लेटरली या मीडियल पार्ट होता है उसके द्वारा हम लोग सेम ही प्रोसेस होता है, उसी के द्वारा हम लोग क्या करेंगे, कलेक्ट कर लेते हैं ब्लड को, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट है और जो लास्ट है arterial blood collection. Arterial blood collection दोस्तों एबीजी यानी कि arterial arterial blood gas के लिए किया जाता है, ठीक है। ये हम लोग फेमोरल आर्टरी के द्वारा करते हैं कि, ठीक है, कहाँ पे, फेमोरल आर्टरी के द्वारा ब्लड को क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं, जो कि एक arterial blood होता है, ठीक है। इसकी किसके लिए करते हैं, ये एबीजी, अधिकतर एबीजी गैस के लिए यानी कि arterial blood गैस के लिए हम लोग इस टेस्ट को परफॉर्म करते हैं।
तो फ्रेंड्स अब हम लोग practical के पोर्शन में देखते हैं कि blood collection कैसे करते हैं। तो फ्रेंड्स हमारे पास यहाँ पे एक निडल है जो कि सिरिंज के साथ में है और हमारे पास एक ई डी टी ए वायल है और हमारे पास यहाँ पे एक कॉटन स्वैब रखा हुआ है, एल्कोहल है और टार्निक्यूट है। ठीक, ई डी टी ए वायल अगर आपको आवश्यकता है तो ई डी टी ए वायल लीजिए, अगर आपको कोई दूसरे वायल की आवश्यकता है तो वो ले सकते हैं और साथ में अगर आपको सीरम की आवश्यकता है तो आप क्या कर सकते हैं, प्लेन वायल ले सकते हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं कि blood collection कैसे करते हैं। तो फ्रेंड्स हम अब आते हैं अपने practical वाले भाग पे। सबसे पहले क्या करते हैं, टार्निक्यूट लेंगे और यहाँ पे इसके अपर आर्म पे थोड़ा सा क्या करेंगे, अप्लाई कर देंगे, ठीक है, जिससे हमारा बेन क्या हो, क्लियर हो जाए। ठीक, अब हम लोग क्या लेंगे, स्वैब लेंगे जो कि अल्कोहल वाला होगा और उसको क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे रखे, मान लीजिए यहाँ पे आपको कलेक्शन करना है, यहाँ पे रखे और फिर हम ऐसे क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज एक बार ऐसे कर देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्लीन हो गया एरिया। अब हम लोग क्या करेंगे, जो पेशेंट का है उसको मुट्ठी हम लोग क्या कराते हैं, बंद करा देते हैं इस प्रकार से, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सिरिंज और नीडल दोनों लिए हैं, इसको ओपन करेंगे, ठीक है। और आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये अब जो इसका ऊपर वाला भाग आपको निब दिख रहा होगा, ये क्या रहेगा आपका ऊपर रहेगा, ठीक है। और हम क्या करेंगे, इसको अप्लाई करते हैं। अब इसके देखिए यहाँ पे बेन दिख रहा है, हम इसको टच नहीं करेंगे क्योंकि हमारा क्या है, क्लीन एरिया है। अब इस पर हम क्या करेंगे, इस तरह से देखिए आप बेन दिख रहा है और बेन पे हम क्या करते हैं, पंचर करते हैं, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। 35 से 40 डिग्री डिग्री पे हम लोग इसको क्या करते हैं, पंचर करते हैं। और फिर क्या करते हैं, पंचर करने के बाद हमें पता चलता है यहाँ पे हब में कि ब्लड आ गया कि नहीं। हमारी हब में ब्लड आ गया है। अब क्या करेंगे, हम धीरे से टार्निक्यूट को क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे, ठीक है। टार्निक्यूट को हमने ढीला कर दिया है, एकदम से नहीं रिमूव किया है। और फिर हम जेंटली क्या करेंगे, इसको सक करेंगे ब्लड को, ठीक है। अब हमें देखिए यहाँ पे ब्लड हमारे आने लगा है, ठीक। अब हम क्या करेंगे, पेशेंट से कहेंगे कि अपनी मुट्ठी ये खोल दे, ठीक है। हम ब्लड को क्या करेंगे, धीरे धीरे कलेक्ट। हमें पेशेंट की ज़्यादा ब्लड की आवश्यकता नहीं, इसीलिए हम एक एम एल ही निकाल रहे हैं, ठीक है। अगर आपको अधिक आवश्यकता है तो आप ज़्यादा यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम यहाँ पे क्या करेंगे, कॉटन को रखते हैं और फिर सीधे इसको खींच लेते हैं, ठीक है। हमारा ये ब्लड कलेक्ट हो चुका है, देखिए। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो हमारा इसका कैप है, इसको हम क्या करेंगे, इस पर लगा देंगे, ठीक है। सॉरी, ये ये ठीक। अब आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ब्लड कलेक्ट हो गया है, ठीक है। एक एम एल लगभग हमने ब्लड लिया है। अब फिर हमारा जो ये वायल है, इसको क्या करेंगे, ओपन करेंगे, जो कि ई डी टी ए वायल है। और ये इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, इसकी जो सरफेस एरिया है इस पर धीरे धीरे ब्लड को हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको डालेंगे, ठीक है। ठीक, पोर कर दिए। अब क्या करेंगे हम लोग, इस चीज़ के यहाँ पे जो इसका कैप है इसको बंद कर लेंगे। और बंद करने के बाद यहाँ पे फ्रेंड्स हम ये क्या करेंगे, इसको थोड़ा जेंटली क्या करेंगे, इसे मूव ऑन करेंगे, ठीक है। यानी कि हमारा इसमें ई डी टी ए और ब्लड दोनों क्या हो जाए, मिक्स हो जाए, ताकि हमारा ये जो ब्लड है वो क्लाट ना हो, ठीक है। इसीलिए हम लोग इसको क्या करते हैं, थोड़ा देर तक ऐसे राउंड टू राउंड घुमाते रहते हैं, ठीक। इसको इस तरह से नहीं करना है, नहीं तो क्या होंगे, जो सेल्स होंगे वो क्या होंगे, डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, टूट जाएंगे। इसीलिए हम लोग को इसको जेंटली आराम से इसे सेक करना है, ठीक।
तो फ्रेंड्स, ये जो नीडल है, precaution के रूप में हम नीडल का जो पार्ट होता है इसको क्या कर देते हैं, इंसिनरेट कर देते हैं, या फिर जो हमारा नीडल डिस्ट्रॉयर होता है उसमें हम इसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं। लेकिन हम जहाँ पे वीडियो शूट कर रहे हैं वहाँ के हमारे पास में नीडल डिस्ट्रॉयर नहीं है, इसीलिए हम इसको ले जाके बाद में डिस्ट्रॉय करेंगे। इसलिए आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि नीडल डिस्ट्रॉय होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो वीडियो में कैसा लगा कृपया कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपके कोई फ्रेंड्स जो कि D M L T, B M L T या कोई अन्य पैरामेडिकल से हैं तो उनको ये वीडियो शेयर ज़रूर करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।